नमस्कार विद्यार्थियों, हम एक नया टॉपिक प्रारंभ कर रहे हैं, इटली का एकीकरण। देखिए विद्यार्थियों 19वीं शताब्दी, यानी कि जिसका प्रारंभ 1801 से होता है 1801 से 1900 तक का जो समय है, सन 1801 से 19वीं शताब्दी राष्ट्रीयता के विकास की शताब्दी मानी जाती है। इस शताब्दी में यूरोप में राष्ट्रीयता की भावना का तीव्र गति से विकास हुआ। राष्ट्र के प्रति भक्ति की भावना को ही, राष्ट्र के प्रति भक्ति की भावना, श्रद्धा, आस्था, निष्ठा, समर्पण, त्याग, बलिदान, ये जो भावना है, इसी को राष्ट्रवाद कहा जाता है, यही राष्ट्रीयता कहलाता है। जिस देश के मनुष्यों में राष्ट्रीयता की भावना विद्यमान होती है, उस देश के मनुष्य अपने देश को, अपनी भूमि को संसार में सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, अपने देश को सब सर्वोत्तम मानते हैं और उसके विकास के लिए हृदय से प्रयास करते हैं। उस देश के व्यक्ति गर्व से कहते हैं कि मैं इस देश का निवासी हूँ। इसके अतिरिक्त वे अपने देश की रक्षा करना अपना धर्म समझते हैं और उसकी उन्नति के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। जब किसी देश में, उस देश के मनुष्यों में, वहाँ की जनता में ऐसी भावनाएँ पैदा हो जाती हैं तो इसका अर्थ यह ध्वनित होता है कि उस देश के मनुष्यों में राष्ट्रीयता की भावना विद्यमान है। राष्ट्रीयता की भावना का उदय यदि हम यूरोप के संदर्भ में बात करें तो सबसे पहले यूनान के नगर राज्यों में दृष्टिगत होती है। उसके पश्चात रोमन साम्राज्य में यह भावना हमें दिखाई देती है। रोमवासी अपने साम्राज्य की रक्षा के लिए अपनी जान तक देने को तत्पर थे। इसके अतिरिक्त वे राष्ट्रीय हित को सर्वोपरि मानते थे। मध्यकाल में सामंतवाद भी जो सामंतवाद है, उसके समय भी राष्ट्रीयता की भावना विद्यमान थी। सामंत भी अपने राज्य की रक्षा के लिए सब कुछ कुर्बान करने को तत्पर रहते थे। इसके पश्चात पुनर्जागरण और धर्म सुधार आंदोलन के समय राष्ट्रीयता की भावना का विकास प्रारंभ हुआ। स्पेन के विरुद्ध डचों का स्वतंत्रता संग्राम और अमेरिकन उपनिवेशों में इंग्लैंड के विरुद्ध स्वतंत्रता संग्राम ने राष्ट्रीयता की भावना का मार्ग प्रशस्त करने में महत्वपूर्ण सहयोग दिया। अभी हमने फ्रांस की राज्य क्रांति हमने फ्रांस की राज्य क्रांति भी पढ़ी विगत दिनों में। फ्रांस की राज्य क्रांति ने प्रगतिशील राष्ट्रीयता की भावना को जन्म दिया। इसका आधुनिक युग पर बहुत प्रभाव पड़ा। नागरिकों के हृदय में अपने देश की सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय भावना को भरने में फ्रांस की क्रांति ने अद्वितीय योगदान दिया। जहाँ तक बात है विद्यार्थियों इटली की, इटली प्राचीन काल में इटली का जो रोमन साम्राज्य था विश्व का सबसे बड़ा साम्राज्य था। लेकिन अपने एकीकरण से पूर्व, यानी कि 19वीं शताब्दी की हम बात कर रहे हैं विद्यार्थियों, और उसमें इटली अनेक छोटे-छोटे राज्यों में विभाजित था। नेपोलियन ने इटली पर विजय प्राप्त करके वहाँ फ्रांस का स्थापित शासन स्थापित कर दिया। इससे समस्त देश एक नियम और एक शासन प्रारंभ करके इटली के लोगों में राष्ट्रीयता की भावना जागृत की। नेपोलियन के शासन का जो प्रभाव पड़ा, क्योंकि पूरे इटली में जो कि एक भौगोलिक इकाई था, जो अनेक छोटे राज्यों में विभक्त था, वो नेपोलियन के काल में ये एक राजनीतिक इकाई के रूप में हमारे सामने आता है और इससे लोगों में राष्ट्रीयता की भावना जागृत होती है। परंतु 1815 में नेपोलियन के पश्चात वियना कांग्रेस में इटली के पुराने राजवंशों को पुनः स्थापित कर दिया और राष्ट्रीयता की भावना की अवहेलना करते हुए इटली को छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त कर दिया।
वीना कांग्रेस की बात आई, नेपोलियन के पतन के बाद 1815 में एक सम्मेलन हुआ यूरोप के देशों का, और वो वीना नामक स्थान पर हुआ जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी। वहाँ वीना कांग्रेस में इटली को पुनः छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त कर दिया और नेपोलियन द्वारा स्थापित शासन व्यवस्था को समाप्त कर दिया और इटली के राज्यों में पुनः निरंकुश राजतंत्रात्मक व्यवस्था स्थापित कर दी। इटली के जो लोम्बार्डी और वेनेशिया प्रदेश थे वे ऑस्ट्रिया को दे दिए गए। लोम्बार्डी और वेनेशिया ऑस्ट्रिया को दे दिए गए। परमा, मोडेना तथा टस्कनी के राज्य ऑस्ट्रिया का ही एक जो राजवंश था, जिस राजवंश का नाम हब्सबर्गीय सामने स्लाइड पे लिखा हुआ है, ये परमा, मोडेनी और टस्कनी की जो स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं, ये ऑस्ट्रिया के हब्सबर्गीय वंश को दे दिए गए। रोम में पोप का राज्य स्थापित किया गया। रोम में पोप का राज्य स्थापित किया गया। नेपल्स और सिसली, इनमें बुर्बर वंश के, बुर्बन वंश के फर्डिनेंड प्रथम को शासक बनाया गया और पिडमांट तथा जिनेवा ये सार्डिनिया में सम्मिलित कर दिए गए। तो ये इस प्रकार से इटली को विभाजित कर दिया गया। इस व्यवस्था पर टिप्पणी करते हुए मेटरनिख का जो स्टेटमेंट है वो बड़ा महत्वपूर्ण मुझे यहाँ प्रतीत होता है। मेजनी ने कहा था, माफ करना, मैटरनिख ने, कि इटली एक भौगोलिक चिन्ह मात्र रह गया है। क्या स्टेटमेंट है? इटली एक भौगोलिक चिन्ह मात्र रह गया है। इस नई अव्यवस्था के कारण इटली में निरंकुश, प्रतिक्रियावादी एवं भ्रष्ट शासन फैल गया। मेटरनिख का जो स्टेटमेंट था विद्यार्थियों, एक ही पंक्ति का था, इटली एक भौगोलिक चिन्ह मात्र रह गया है, यही इतना स्टेटमेंट था। इसके बाद उससे जो अव्यवस्था हुई उसके कारण इटली में निरंकुश, प्रतिक्रियावादी एवं भ्रष्ट शासन फैल गया। इटली की दुर्दशा पर मैजनी ने कहा था, जो कि इटली का निवासी था, वहाँ का नेता था, इटली के एकीकरण में जिसका योगदान था। मैजनी ने कहा था, हमारा न कोई विशेष झंडा है, न कोई राजनीतिक नाम है, न तो यूरोपीय राष्ट्रों के बीच हमारा कोई स्थान है, न कोई सम्मिलित बाजार है। हम आठ राज्यों में विभक्त हैं। Tuscany, Modena, Parma, Lombardy, Venetia, Pope का राज्य तथा पिंडमांट नेपल्स के राज्य। ये सब एक दूसरे से स्वतंत्र हैं। उनमें से किसी प्रकार की एकता और व्यवस्थित संबंध नहीं है। प्रतिबंधों एवं टैक्स की भरमार के कारण इटली के प्रत्येक राज्य में सब आवश्यक वस्तुओं के दाम बहुत ज़्यादा हैं। आयात और निर्यात में अवरोध उपस्थित होता है क्योंकि प्रतिबंध और टैक्स बहुत ज़्यादा है और हम स्वतंत्रतापूर्वक उन वस्तुओं को नहीं बेच सकते जो हमारे पास आवश्यकता से अधिक है। मैजनी आगे लिखते हैं, बोलते हैं, कहते हैं, इन राज्यों में प्रेस की स्वतंत्रता भी नहीं है, न भाषण की स्वतंत्रता है और न सम्मिलित रूप से कार्य करने की स्वतंत्रता है, न शिक्षा संबंधी स्वतंत्रता है और अन्य किसी पार की, अन्य किसी प्रकार की स्वतंत्रता भी नहीं है। ये मेजनी के विचार हैं। इटलीवासी भ्रष्टाचार और प्रतिक्रिया पर आधारित इस शासन व्यवस्था से पीड़ित थे, उनमें बहुत असंतोष था और वो इस शासन व्यवस्था को स्वीकार करने के लिए, इसको स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थे। देशभक्त अपने देश की दुर्दशा पर क्षुब्ध थे, व्यथित थे, उनके खींच थी उनमें, वो कुछ करने को, मरने को बेताब थे और विदेशी शासकों को अपनी भूमि से हटाने के लिए प्रयत्न करने लगे। संपूर्ण इटली में कई प्रकार की समितियाँ स्थापित हो गईं, जिसमें एक समिति जिसका नाम कार्बोनेरी, कार्बोनेरी इनमें प्रमुख संस्था थी। विदेशियों को इटली से बाहर निकालना और वैधानिक स्वतंत्रता स्थापित करना कार्बोनेरी संस्था का प्रमुख उद्देश्य था।
इस संस्था की पहली बैठक में, जो पहली बैठक है, वो एक कोयले की दुकान पर आयोजित की गई थी, इसलिए इस संस्था का नाम कार्बोनेरी पड़ा। यहाँ के बड़े-बड़े शहरों में कार्बोनेरी की संस्थाएँ खोली गईं और इस संस्था का मुख्य उद्देश्य है इटली का एकीकरण। कार्बोनेरी जो संस्था, इसमें सभी वर्ग के लोग थे। 1831 तक इस संस्था ने इटली के जो स्वतंत्रता प्रेमी लोग थे उनका नेतृत्व किया। बात करते हैं 1820 में और 30 में जो विद्रोह हुए। 1820 में नेपल्स में देशभक्तों ने निरंकुश शासन के विरुद्ध विद्रोह कर दिया, परंतु ऑस्ट्रिया की सेना ने विद्रोह का दमन किया। पिडमांट के विद्रोह को भी दबा दिया गया, परंतु देशभक्तों की राष्ट्रीयता और प्रजातंत्र की भावनाएँ कुचली नहीं जा सकी। 1830 की फ्रांसीसी क्रांति ने देशभक्ति की दबी हुई अग्नि को पुनः प्रज्वलित कर दिया। इस क्रांति के प्रभाव से परमा, मोडेना और पोप राज्य में विद्रोह हुए। इसके परिणाम स्वरूप यहाँ के शासकों को जनता ने भगा दिया। विद्यार्थियों, बहुत बड़ी बात है, वहाँ के शासकों को जनता ने भगा दिया और जो परमा की जो क्वीन थी वो ऑस्ट्रिया भाग जाने के लिए विवश हो गई, परंतु ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख ने ऑस्ट्रियन सेना को भेजकर मेडेना, परमा, पोप के राज्य में विद्रोहियों को बुरी तरह कुचल दिया। इन राज्यों में हुई असफल क्रांतियों ने यह स्पष्ट कर दिया कि इटली के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा ऑस्ट्रिया है और स्थानीय विद्रोहों से उसकी शक्ति को समाप्त नहीं किया जा सकता। और विद्यार्थियों, जैसा कि लिप्सन ने लिखा है कि उनके ये अनुभव आगे बहुत काम आए। केटलबी जो इतिहासकार, बड़े इतिहासकार हैं केटलबी, केटलबी का भी मत है कि इटली के नेताओं को यह ज्ञात हो गया था 1820 और 1830 की विद्रोह की असफलता के बाद उनको ज्ञात हो गया था कि जब तक ऑस्ट्रिया के आधिपत्य का अंत नहीं हो जाएगा, तब तक उनके स्वतंत्रता और एकता के प्रयत्न निरर्थक होंगे। इसके बाद विद्यार्थियों हम बात करते हैं 1848 की क्रांति का इटली पर प्रभाव। मेटरनिक के पतन के समाचार से इटली के देशभक्त बड़े प्रोत्साहित हुए, उत्साहित हुए, एक्साइटेड हुए और उन्होंने अनेक स्थानों पर विद्रोह कर दिया। मिलान में विद्रोह हुआ, वहाँ का गवर्नर भाग गया। वेनिस में भी क्रांतिकारियों ने विद्रोह कर दिया और ऑस्ट्रिया के शासन का अंत करके वहाँ गणतंत्र की स्थापना की। जन आंदोलन के ज़ोर को देखकर परमा और मोडेना के शासक भी भाग गए। 23 मार्च 1848 को सार्डिनिया पिडमांट के शासक चार्ल्स एल्बर्ट ने इटली वासियों की ओर से ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। 23 मार्च 1848 को सार्डिनिया और पिंडमांट के शासक चार्ल्स एल्बर्ट ने चार्ल्स एल्बर्ट ने इटली वासियों की तरफ़ से ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा। अभी हमने विद्यार्थियों यह बात की थी कि इतिहासकार कैटलबी ने भी लिखा है कि इटली वासी इस बात से सहमत हो गए थे या उनके अनु, उनको अनुभव से यह ज्ञात हो गया था कि जब तक ऑस्ट्रिया के आधिपत्य का अंत नहीं हो जाता वो स्वतंत्र नहीं हो सकते। तो अब इटली की तरफ़ से सार्डिनिया और जो पिंडमांट जो, जो बड़े स्टेट हैं यहाँ के शासक चार्ल्स एल्बर्ट ने ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। पोप और नेपल्स के शासक फर्डिनेंड की गद्दारी के कारण चार्ल्स एल्बर्ट को ऑस्ट्रिया की सेनाओं ने ऑस्ट्रिया की सेनाओं ने पराजित उसको कर दिया। किसके कारण? पोप की गद्दारी हो गई और नेपल्स के शासक फर्डिनेंड की गद्दारी हो गई। इसके कारण चार्ल्स एल्बर्ट जो ऑस्ट्रेलिया से लड़ाई लड़ने गया था उसकी पराजय हो गई, जिसके फलस्वरूप उसने सिंहासन त्याग दिया और उसका पुत्र विक्टर इमेनुअल द्वितीय, विक्टर इमेनुअल द्वितीय सार्डिनिया का शासक बना। इस समय तक क्रांतिकारियों की रीढ़ की हड्डी टूट चुकी थी। परिणाम स्वरूप नेपल्स, सिसिली, टस्कनी, दोहरा रहा हूँ विद्यार्थियों नाम, नेपल्स, सिसिली, टस्कनी आदि राज्यों में पुनः निरंकुश और प्रतिक्रियावादी शासन स्थापित हो गया। रोम में लुई नेपोलियन की सहायता से पोप पुनः सिंहासनारूढ़ हो गया। इस प्रकार इटली की एकता और स्वतंत्रता का प्रथम राष्ट्रीय प्रयास विफल हो गया। इटली में पुनः ऑस्ट्रिया का प्रभाव स्थापित हो गया और पुनः प्रतिक्रियावादी नीति अपनाई जाने लगी। 1848 की क्रांति की असफलता से इटली के देशभक्तों को प्रबल आघात पहुँचा, परंतु उसके कुछ अच्छे परिणाम भी निकले। इस संघर्ष के पश्चात उन्हें स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व करने के लिए पिंडमांट का राजवंश मिल गया, जिसके शासक चार्ल्स एल्बर्ट ने मार्च 1848 में ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध किया था। पराजित हो गया, कोई बात नहीं। उसके बाद उसका पुत्र शासक बन गया विक्टर इमेनुअल द्वितीय। लेकिन उसकी पराजय से इटली वासियों का मनोबल नहीं टूटा और अब उनके पास में एक लीडर पिंडमांट का राजवंश। इसके बाद विद्यार्थियों हम करते हैं इटली के एकीकरण में बाधाएँ। एक तो इटली की धन संपन्नता, कारण कि इटली इतना रिच कंट्री जहाँ के व्यापार, वाणिज्य, कला, साहित्य सब अपने यौवन की अवस्था में, अतः सभी विदेशी शक्तियाँ, पड़ोसी शक्तियाँ इटली पर अपना आधिपत्य रखना चाहती हैं, इटली को छोड़ना नहीं चाहती हैं। दूसरा, पोप का विरोध। पोप का शक्तिशाली राज्य जो था शक्तिशाली था और उसे यूरोप के प्रमुख राजाओं तथा कैथोलिक लोगों का समर्थन था, अतः पोप को सत्ता से वंचित करना भी एक कठिन समस्या थी। इटली में एकता का अभाव, ये चर्चा हम कर चुके हैं कि प्रत्येक भाग में पृथकता, प्रांतीयता, ईर्ष्या, ये भावनाएँ थीं और इससे राष्ट्रीय एकता की भावना में एक बाधा थी। मेटरनिक कहा करता था कि यहाँ का एक प्रांत दूसरे प्रांत के विरुद्ध है, एक मनुष्य दूसरे मनुष्य के विरुद्ध है। तो ऐसे में कोई बड़ा आंदोलन करना, इतना बड़ा आंदोलन, आज़ादी का आंदोलन, उसके बीच में ये एक बाधा। फिर ऑस्ट्रिया द्वारा बाधा करना, ये तो हमने पहले जिक्र किया है इसी व्याख्यान में कि ऑस्ट्रिया का जो प्रधानमंत्री था मैटरनिक, राष्ट्रीयता और उदारवाद का कट्टर शत्रु था और इसके कारण इटली के क्रांतिकारी आंदोलन को असफलता का मुंह देखना पड़ा। फिर इटली के लोगों के पास में कोई निश्चित योजना भी नहीं थी। जो लोग आंदोलन कर रहे थे आपस में कोऑर्डिनेट नहीं थे।
अब <clears throat> मैजनी है, मैजनी जो कि वहाँ का एक प्रमुख नेता था, वो तो इटली में गणतंत्र चाहता था, परंतु सार्डिनिया पिंडमांट राजतंत्र के पक्ष में थे। तो ऐसे करके विचारों में भी भिन्नता थी, कोऑर्डिनेशन भी नहीं था, कोई सुदृढ़ राजनीतिक दल भी नहीं था। जैसे भारत में आज़ादी का आंदोलन हुआ तो यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, वहाँ इस, इस प्रकार का कोई ऐसा नहीं था। कार्बोनेरी की गुप्त कार्रवाइयाँ और छोटे-मोटे विद्रोहियों से इतने बड़े लक्ष्य की आशा नहीं की जा सकती थी। फिर इटली के लोगों में जहाँ तक स्वतंत्रता का प्रश्न है, एकमात्र राजनीतिक नहीं था, वह सामाजिक, बौद्धिक और आर्थिक भी था। अभी तक किसी भी राज्य ने सुधार, सामाजिक सुधार, आर्थिक योजनाओं एवं बौद्धिक विकास के से जन साधारण में पूर्ण चेतना और आत्मविश्वास उत्पन्न नहीं किया था। अतः इटली का स्वतंत्रता संग्राम अभी तक एक पक्षीय था और सीमित था। ग्रामीण समुदाय है जो गाँव में रह रहा है, जो किसान है, वो अभी तक इस विषय पर उदासीन था। तो ये कुछ बाधाएँ थीं। इन बाधाओं के कारण देशभक्तों के लिए अपना स्वतंत्रता जो संघर्ष था उसमें जैसा समर्थन मिलना चाहिए था वैसा नहीं मिल पा रहा था, लेकिन इसके बावजूद भी तारीफ करनी होगी कि संघर्ष जारी रखा और उस संघर्ष में जो बड़े नेता हैं उनका जो एक जज्बा है वो बहुत महत्वपूर्ण है। वो मैजनी है, काबूर है, गैरीबाल्डी है, विक्टर एमेनुअल द्वितीय जो कि सार्डिया पिंडमांट का शासक था। ये इनके प्रयास और हजारों लोगों के बलिदान के फलस्वरूप 1871 में इटली का एकीकरण पूर्ण हो जाता है। शेष अगले व्याख्यान में। बहुत बहुत धन्यवाद।